हेलो एव्रिवान वेल्कम बाक टो आर चैनल सुमाप कॉर्णर इफ्रिया नून प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो माई चाइनल आज की वीडियो में आपके साथ में एक बहुत सी थोड़ा सा लेफ्ट ओवर फैब्रिक है उसके साथ में एक फ्रॉक एलेंड आप दे सकते हैं अफगानी सलवार में उसमें बनाया था तो उसमें साथ सलवार का इतना ही फैब्रिक बचा हुआ था और नीचे की ऊपर के जो खुर्ती थी तौप प्रिंटेड उसका इतना कपड़ा बचा हुआ तो मैंने सुछा इससे ही मैं कुछ क्रियेट करती है तो की जालेकर तो आपको साथ मैं उसकी वीडियो शेर कर रही है यहाँ पर मैंने जो नीचे के लाइन लगाया जो एक्स्ट्रा त्यड़ा मेडा त्सट्रा के बिल्को सीधा हो जाए इसलिंए मैंने आप नीचे को टाँपिड़ कर लिआ है अब Support कमीज में कि हाफ आफ इंच ओपर के उस प्लेन कपड़े को और हाफ इंच नीचे के कपड़े पर दोनों पर निशान लागे यह दोनों में जोड लेना है स्लाइ कर लेना है बाद में एंड में कटिंग होने के बाद अब यहाँ पर मैं कमीज की जो लेन्थ है यह 20 इंच लगा रही हूं इस तरह से यहांप पर मैंने जो मेरा शोल्डर है मैंने यहां पेटी की लेन्थ से रंधिछ लेए और शोल्डर को साड़े साड़े है और आमुल को भी साड़े च्शले बच्च अगर healthy है तो आप 5 ले लिजिये शोल्डर भी और आम होल दोनों और यहां पेटी की लेंच साथ इंच है यहां पर निशान लगाने के बाद साथ इंच है यह आप देख से साथ इंच और नीचे जो अवेस्ट लेंथ हमारी कमर की लेंथ होती है वह मैंने नौ पर लगाया है यहां पर साड़े छे इंच मैंने टेस्ट का निशान लग यहां पर छे लगाया है और देड़ इंच स्टिचिंग का अब मैंने लंबाई यहां पर निशान लगा रही हूं इस सारे निशानों को अब आपस में जोड लेंगे देड़ इंच मार्चिन का देखिया मैंने कमर पर लगा लिया है यहां पर मेरी वीडियो कैमरा आफ होने की वज़े से मेरी वीडियो शूट नहीं हो पाई तो मैं आपको एक और क्लिप एड़ कर रही हूं इसी उपर वाले फैबरिक पर ड्रॉ करकर बता रही हूं इस तरह से निशान लगाया था, 2 इंच जो मेरे मेरा गलनेक का हों और 1 komme की इस तरह से presenter बद्रॉace दी और 1 से मैंने इस तरह से निशान लगाया ता आपको इले कपड़े मैरे ड्रॉ करका बता दिया है। मैंने किस तरह से बनाया था यह देख सकते हो आप यारा når दो कर कर दिखि review,. फिर यहाँ पर सारा निशान जो हमने लगा है उसे कट कर लेंगे अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेंगे और वीडियो एंट तक जरूर देखीगा कि मैंने स्टीचिंग के बाद भी यहाँ पर कुछ अलग अलग से पैटन बनाएं वीडियो एंट तक देखेंगे तभी ही आपको समझ में आएगा कि मैंने क्या एंट बनाए यहाँ छोटे-छोटे नौजिस लगा लूगी यहाँ प यहाँ पर आम होल की इस तरह से गहराई दे देंगे और यहाँ पर साड़े-चार इंच पर हम अस्तीन का बॉटम निशान लगा कर इसे कट कर लेंगे अगर आपके स्प्रैच फैब्रीक है तो आप उसे भी लेकर बना सकते हैं जरूरी नहीं कि आप लैफ्टोवर फैब्रीक से ही बनाएं यहाँ पर अब मैं बैक का गला कट कर लूँगी उसकी बाद मैं फ्रंट का कर लूँगी अगर आपने मेरी प्रीवेस वीडियो नहीं देखा तो उसमें मैंने डिटेल में बैक और फ्रंट पाब्रिक की वीडियो कटिंग और स्टीचिंग के साथ उसका दो पार्ट है फर् अजगी अथर ट्रंट की वीडियो । कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अब यह फर हमारा जो पेटी है उपर की फ्रेंट साइट की आगे इनकर वखोताऊ कर से स्टिक नाम से तेपर पेस्टिंग का नाम है यहां पर रहता है जो तो चरलवा शाइनी रहता है बैकसाई प्लीगिंश्ट प्लीगिंश्ट फृटख देमाले प्रफ जैसा रहता है तो इस तरह से मैं लाच इटका कर इसे कट कर लिया है अगर आप मशीन से कोई भी डिजाइन बनाते कुछ भी बनाते प्लीज पेपर पेस्टिंग का यूज जरूर करें मैं हर बार आपको वीडियो में बोलती हूं कि पेपर पेस्टिंग मस्ट है आप आप मुझे कॉमेंट करते हो कि नहीं बन रही है तो पेपर फेस्टिंग लगाएंगे तो आपकी डिजाइन पर्फेक्क बनेगी यहां पर मैंने पुरे डिटेल वीडियो शेयर नहीं किया है कि मैंने मशीन में कॉन से पैटन सेलेक्ट किया है कॉन कितने नंबर पर रखी हू झाल से कि अगर आपके पस इस तरह की मशीन नहीं है तो आप महापन लेस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या तो आपको हैंड रोएड्री या वहां एम्पो यहां यूजुज कर सकते हैं अगर आप लेस लगाएंगी तो भी बहुत अच्छा लगेगा और जिग जैग पैटन म मेरी मशीन में इस तरह के पैटर्ण बहुत साई डिजाइन बनती है तो मैंने इसका यूज किया है यह आप देख सकते मेरा इस तरह से बनकर बहुत ही प्यारा लग रहा था आपको कोई भी ड्रेस में इस तरह से बना सकते हो बहुत अच्छा लग रहा था यह मैं फ्लावर स्टिच फूट का यूज कर लिए डिजाइन बनाने वाई है अब हम नॉर्मल जैसे कपडा स्टिच करते हैं इस तरह से आप स्टिच कर लिए बैक साइट पर आप यह देख सकते हो आप जब एक दो वाश करोगे तो यह निकल जाएगा बाद में आप कहींची से इसे भी काटके निकाल सकते हो इसे क्बेटाइ में आप के लिए दो झाल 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 झाल